Hello friends, welcome to our channel mathematics success. आपको जैसा कि पता है, आप लोग physics पढ़ रहे थे, ये 3rd paper physics का है, ठीक है। ये डिस्क्रिप्टिव था पहले, और आप लोगों की बहुत ज़्यादा ये मतलब प्रॉब्लम है कि डिस्क्रिप्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा। तो हम आपको ये बता दे रहे हैं कि आपको भी जैसा कि पता है कि पिछली बार भी यूनिवर्सिटी ने कोरोना बहुत ज़्यादा था, इस वजह से जो है एक महीना पहले ही डिक्लेयर किया था कि आपके सारे पेपर objective होंगे। लेकिन इस बार सिचुएशन सही है, चल रही है। ऐसा मान करके चलिए कि आपका जो डिस्क्रिप्टिव था वो डिस्क्रिप्टिव रहेगा, जो सब्जेक्टिव था वो सब्जेक्टिव रहेगा। आप उसी हिसाब से तैयारी करिए, क्योंकि अगर बाद में objective हो जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा, बट अगर डिस्क्रिप्टिव हो जाता है तो आपका नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आपने उसको objective के टाइप से पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसलिए आप सब्जेक्टिव के टाइप से पढ़ते चलिए, और जब सब्जेक्टिव चीज़ objective हो जाती है तो आपको भी पता है बहुत ज़्यादा आराम रहती है, क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट ऑलरेडी क्लियर होते हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें फॉर्मूले वगैरह सब कुछ पता होते हैं कि किस टाइप से करना है, क्या है, ठीक है। इस वजह से मेरा मानना यही है कि आप जो है इसको अच्छे से तैयार करते हुए चलिए विद प्रूफ, ठीक है, इजी नोट, और जो पिछले पेपर्स में आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी हम डिस्कस कर लेंगे, बस आप लोगों का रिस्पांस अच्छा रहा तो, ठीक है। देखिए रिस्पांस बहुत ज़रूरी है, अगर आप लोग सही से सपोर्ट करेंगे तभी हम आगे क्लासेस रेगुलर करेंगे, physics की क्लासेस वरना फिर बंद कर देंगे, ठीक है, केवल मैथ की ही देंगे, तो इसलिए आपका रिस्पांस भी चाहिए, ठीक है। तो चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण, ये हमारा आज का टॉपिक है, ठीक है। जैसा कि हम जानते हैं कि चालन, चालक इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में उपस्थित होते हैं, जिनके प्रति एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन सांद्रण कहलाती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन प्रति एकांक आयतन मीन्स पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। उसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे उनकी वही इलेक्ट्रॉनों की जो, जो नंबर होती है वही आपका इलेक्ट्रॉन सांद्रण कहलाती है, ठीक है। चालन बैंड में जो भी उसके पर यूनिट वॉल्यूम में जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, उस, उन इलेक्ट्रॉनों के नंबर को ही हम लोग क्या कहेंगे, इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण कहेंगे, अगर मान लेते हैं, ठीक है। यदि हम, हम यह माने कि ऊर्जा परास E tends to E plus D E के में प्रति घन मीटर आयतन में चालन इलेक्ट्रॉनों की संख्या ये है। अगर हम ऐसा मान लें कि ऊर्जा परास मतलब एनर्जी रेंज दी हुई है ई से ई प्लस डी ई, ठीक है, डी ई समझते हैं ना, क्योंकि मैथ्स से होंगे तो समझते ही होंगे। जो है दिया हुआ है प्रति घन मीटर, ठीक है, घन मीटर मतलब पर क्यूब मीटर, ठीक है, पर मीटर क्यूब या कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। आयतन में चालन इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी, डी एन ई बराबर N E F E D E ठीक है, जहाँ एन ई क्या है, चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों के घनत्व की अवस्था को प्रदर्शित करता है, घनत्व मीन्स डेंसिटी को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन अपनी क्वांटम अवस्था घनत्व ऊर्जा की एक बटे दो मतलब पावर है, एक बटे दो घात के समानुपाती होता है, मतलब N E proportional to E to the power one by two. E to the power one by two क्या मतलब क्या हुआ, यहाँ पे एन ई देखो आपको पहले बता दिया क्या है, डेंसिटी को रिप्रेजेंट करता है एन ई, ठीक है, एन ई चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों के घनत्व की अवस्था को प्रदर्शित करता है, जो एक इलेक्ट्रॉन अपनी क्वांटम अवस्था घनत्व ऊर्जा की मतलब ई फॉर एनर्जी की पावर की वन बाई टू के एग्जैक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। और आपको पता है जब प्रोपोर्शनल हटाते हैं तो कोई भी कांस्टेंट आता है, नियतांक आता है, ठीक है। तो ये तो हमारा सिम, सिंपल हो गया। और जब हम लोग चालन बैंड के इलेक्ट्रॉनों की बात करेंगे तो यहाँ पे हम लोग, यहाँ भी हमने एनर्जी रेंज मानी थी ई से ई प्लस डी ई, ठीक है, ये मानी थी, आपको पता है। तो यहाँ से ये सी कंसंट्रेशन को रिप्रेजेंट करता है, सांद्रण को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। N E of E proportional to E minus E C की whole power one by two, where N E is equal to, ये जितना, ये इतना पार्ट जो एक्स्ट्रा दिख रहा है आपको, ये नियतांक है, जब प्रोपोर्शनल हटाया है तब ये लगाया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो एम ई दिखा रहा है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन का प्रभावी द्रव्यमान है ये एम ई, और ई सी जो है ये, ये चालन बैंड ऊर्जा, चालन ऊर्जा बैंड है, ठीक है। एफ ई फर्मी ऊर्जा प्रायिकता घनत्व फलन होता है जो कि किसी इलेक्ट्रॉन के स्थायित्व को प्रदर्शित करता है, ठीक है। जो एफ ई है वो क्या है, फर्मी ऊर्जा प्रायिकता घनत्व फलन, ठीक है। प्रायिकता तो पढ़ी होगी ना, प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो उस डेंसिटी फंक्शन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो एफ ई बराबर क्या होता है, one upon one plus E. ये आपने फर्स्ट ईयर में भी ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, अगर आपने सब्जेक्टिव टाइप से पढ़ा होगा या objective भी पढ़ा हो तो भी फर्स्ट ईयर में ये फॉर्मूला था। वन अपॉन पूरा विद प्रूफ था, हालांकि आप लोगों ने पेपर नहीं दिए तो मुश्किल ही ये पढ़ा हो, है ना, याद ही नहीं होगा। One upon one plus E to the power E minus E F upon K T. देखिए बिल्कुल बेसिक से आपको ये सब पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फर्स्ट ईयर में आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। इन सारे टर्म से आप वाकिफ़ हैं, ऐसा मान करके चल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन इसको बना ली, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन इसको बनाई थी हमने, ये फर्स्ट इक्वेशन थी, और सेकंड इक्वेशन नीचे हमने यहाँ पे बना ली, ठीक है। N equal to four pi upon h cube two M E की whole power three by two E minus E C की whole power one by two. Third equation ये एफ ई बराबर one upon one plus E to the power E minus E F upon K T को बना लिया, ठीक है। अब हम लोग पहले इक्वेशन से देखते हैं। यहाँ ये देखिए, ये पहली इक्वेशन जो थी यहाँ बनाई थी, यहाँ ये एफ ई लिखा हुआ था, ठीक है, ये एफ ई। तो इस एफ ई की जगह पे, एफ ई की जगह हमने ये वैल्यू रख दी जो अभी हम हमने यहाँ से देखी, ये वाली वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे एफ ई की भी वैल्यू रखी और यहाँ से एन ई की, दोनों की वैल्यू हमने उठा करके किस में रखी, इस वाली फर्स्ट इक्वेशन में रख दी, ठीक है। यहाँ से देखिए ये वाली वैल्यू उठा करके हमने किस में रखी, ये दोनों वैल्यूज़ एफ ई और एन ई की पहली क्वेश्चन में रख दी। देखिए ये क्वेश्चन आ गई, अब आपको इतना तो समझ में आया होगा। सिंस we know that, ठीक है, डब्ल्यू के टी मतलब वी नो दैट चालन इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा ई सी से इनफाइनाइट के मध्य होती है, ठीक है। चालन इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा होती है वो ई सी से इनफाइनाइट के मध्य होती है, अतः कुल इलेक्ट्रॉन सांद्रण कितना हो जाएगा, N E is equal to integration D N E, ठीक है। इंटीग्रेशन लगा दिया और लिमिट चढ़ा दी कहाँ से कहाँ तक, ई सी टू इनफाइनाइट, अभी बोला आपसे ई सी टू इनफाइनाइट, ठीक है। और ये रख दिया वैल्यू डी एन ई की, यहाँ पे वैल्यू रख दिया एन, एन ई डी ई। अब यहाँ पे देखो, बस अब क्या करना है, आपको पता है कांस्टेंट टर्म अलग हटा लेंगे, बाकी का इंटीग्रेशन करेंगे। तो आपको पता है रूम टेम्परेचर पे क्या होता है, E to the power E, E minus E F upon K T क्या होता है, ग्रेटर ग्रेटर देन वन होता है, इसलिए एक की तुलना में इसको निग्लेजिबल मान लेंगे। अच्छा, किसी को पता है कि ई की वैल्यू क्या होती है, ई की वैल्यू बताइए, पॉइंट में होती है, क्या होती है, आपको नीचे कमेंट करके बताना है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, अगर आप नहीं बता पाए तो, और किसी ने बताया तो अच्छी बात है, ठीक है। तो उसका नाम हम अगले वीडियो में बताएंगे कि किसने आंसर दिया था, ठीक है। तो रूम टेम्परेचर पे देखिए ये greater than, greater greater than one होता है, इसलिए इसको निग्लेजिबल मान लेंगे, ठीक है। वन को E to the power E F minus E, E C minus E, E sorry E minus E F upon K T की तुलना में नगण्य मान लिया, मतलब निग्लेजिबल मान लिया, ठीक है। तो आपको पता है निग्लेजिबल मानेंगे तो क्या हो जाएगा, वन से बड़ा इसका वैल्यू होती है, इसलिए वन को हटा दिया, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए, ये जो था इस वाले वन को इसकी तुलना में निग्लेजिबल मान लिया। आपको पता है अगर, अ, कोई, अ, जैसे यहाँ पे तो वैल्यू वन है, ठीक है, अगर, अ, ई की वैल्यू जो भी होती है, हम क्यों बताएं अभी आपको, अभी आपसे पूछा है तो, ठीक है। तो वो जब वैल्यू रखेंगे तो उसकी तुलना में ये बहुत बड़ा मान आता है इसका, इसलिए इसको निगलेक्ट आउट कर दिया। अब देखिए यहाँ से ये वन तो ख़त्म हो गया जब निगलेक्ट आउट इस वन को कर दिया, ठीक, बचा कितना टर्म, इतना टर्म बचा, ठीक है। आपको पता है कि पूरी फिज़िक्स हो या मैथ पूरा, अ, जो है एज्यूम ही करते हैं, सब कुछ मान करके ही चलते हैं, तो इसलिए आपको ये दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं क्यों माना, कैसे माना, कहाँ माना, काहे माना, <laughs> तो ठीक है, ये सब आप, अ, जो है सोचेंगे तो सोचते ही रहेंगे। आ, मतलब ऑफलाइन क्लासेस में हाँ थोड़ा सा, अ, फेस टू फेस डिस्कशन होता है तो थोड़ा सा ज़्यादा सही रहता है, बाकी आप समझ सकते हैं इतना ऐसे भी। N E integration E C to infinite four pi by upon H cube two M E की whole power three by two E minus E C, देखिए ये लिखा हुआ है। अब आप देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा, जब हमने इसको निगलेक्ट आउट कर दिया तो यहाँ क्या बचा, one upon E to the power E minus E F बचा अपॉन के टी, ठीक, इतना क्लियर। अब आप देखिए, आपको पता है अगर वन अपॉन एक्स हो तो ऊपर जाती है तो पावर माइनस में हो जाती है, पता है। यहाँ अगर एक्स स्क्वायर है तो ऊपर गया तो पावर एक्स माइनस टू हो जाती है। इसी तरह आपको दिख रहा है यहाँ पे जब हम अगर इसको ऊपर लेके जाएं तो आपकी क्या हो जाएगी, E to the power minus E minus E F upon K T, यही हो जाएगी। और जब माइनस अंदर भेजेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, देखिए मैं यहाँ पे लिख रही हूँ e to the power minus E plus E F और अपॉन में के टी हो जाएगा कि नहीं। देखिए बिल्कुल क्लियर से बताया, नहीं आया तो फिर से एक बार रिपीट करिए वीडियो, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो वैल्यू इतनी आ गई। तो देखिए जब हमने यहाँ पे इसको ऊपर लिखा तो यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है अभी आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं अभी दिखा रही हूँ, ये हट जाएगा जब मैं हटाऊंगी इसको, तो इसलिए इसको आप देख लीजिए। तो ई की power E F minus E upon K T आना चाहिए, देखिए यही लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। जब इसको ऊपर लेके गए तो पावर माइनस में हो गई, तो इसके जो जो प्लस में था वो माइनस में, जो माइनस में था वो प्लस में हो गया, ठीक। इतनी चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए integration E C to infinite हम लेके पूरा चल रहे थे, वही वही रखा, बाकी कुछ भी चेंज नहीं करना है हमको, किसी और चीज़ से लेना देना नहीं है। यहाँ पे हमने क्या किया, हमने एक ई सी प्लस कर दिया, एक ई सी माइनस कर दिया। अब आप सोच रहे हो क्यों कर दिया, क्योंकि हमको प्रूफ करना है, ठीक है। तो हम कुछ भी प्लस माइनस कर सकते हैं, क्योंकि जब इसको हटा देंगे तो फिर से एज it is वही आ जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ये प्लस किया, एक एक माइनस किया। यहाँ पे e to the power E minus E C की whole power one by two, E की पावर ई एफ माइनस, देखिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है जो, इसको दो टाइप से लिख दिया। देखो आपको पता है अगर x की पावर टू एक्स की पावर वन होती है तो आप क्या लिखते हैं, x की power two plus one means x की पावर थ्री, यही तो लिख देते हैं, लिख देते हैं ना। अगर यही चीज़ हम लिख दें x की पावर x प्लस टू, ठीक है, तो आप क्या लिखेंगे, x की पावर x इंटू एक्स की पावर टू, यही तो लिखेंगे। तो इसी टाइप से आप ध्यान से देखिएगा, हम इसमें किससे लिखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ e की power E F minus E C plus E C minus E, ठीक है। देखिए आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे तो जल्दी ही हम लोग ब्लैक बोर्ड के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सपोर्ट की ज़रूरत है कि आप कैसे, कितना मतलब हमारे साथ साथ देते हैं, हम आपका साथ देते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से अभी टाइम की भी शॉर्टेज है, तो इसलिए वीडियो से ही जितना हो पा रहा है उतना पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो अब देखिए, अब आपको दिख गया इतना टर्म है, हमको क्या बनाना है, हमको अपना दो टर्म बनाने हैं। तो हमको यहाँ पे भाई ई सी था, E F minus E C, हमको हमने इतना टर्म अलग कर लिया, ठीक है, E F minus E C, ठीक। अगर इसको अलग लिख लें, ई की power E C minus E, आपको कोई दिक्कत, आप फिर से ई दोनों सेम टर्म है, जैसे टू की पावर थ्री हो इंटू टू की पावर फोर हो, तो आप टू की पावर थ्री प्लस फोर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक। ऐसे ही हमने इनको अलग करके लिख दिया, आप चाहें आप फिर से वही लिख दीजिए, फिर से ये आ जाएगा। तो देखिए यही हमने इनको अलग अलग करके इनके भाई के टी तो दोनों के, अगर मान लो यहाँ टू दोनों के पॉन में टू टू हो, ठीक है, तो आप दोनों के पॉन में टू लिखेंगे ना, क्योंकि जब वहाँ पे जाएगा तो एलसीएम हो जाएगा two plus four upon two, एक ही बार आएगा। ऐसे ही यहाँ के टी दोनों के पॉन में था, हमने अलग अलग दोनों के पॉन में कर दिया, क्योंकि आपको पता है कि गुणा में घातें जुड़ती हैं, ठीक है, मल्टीप्लाई में घातें जुड़ती हैं। जैसे यहाँ पे अगर एक में लिखें इनको करके टू की power three plus four upon two, यही तो लिखेंगे ऐसे ही, इसीलिए इसको अलग अलग अपॉन में के टी भी किया है, यहाँ अपॉन है, ठीक है।
अब देखिए क्या किया फिर आगे, अब यहाँ पे हमने मान लिया इसको, आ, नहीं इसको माना है, ठीक है, इसको x मान लिया, ठीक है। तो अब इधर मल्टीप्लाई हो गई तो x के टी हो गया। अब इंटीग्रेशन कर दिया, डिफ्रेंसिएशन सॉरी कर दिया, तो डी ई ई सी कांस्टेंट था इसलिए हट गया, के टी डी एक्स, ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में किया है। तो यहाँ से when e tends to E C था, भाई लिमिट भी चेंज करनी पड़ेगी। जब e tends to E C था तो यहाँ पे ई, ई की जगह ई सी रखो, तो एक ई सी माइनस यहाँ ई की जगह जब ई सी रखेंगे प्लस ई सी, ठीक, तो minus plus E C zero, तो एक्स किसने, एक्स टेंस टू कितना हो जाएगा ज़ीरो। अब इनफाइनाइट, जब इनफाइनाइट रखोगे किसी भी चीज़ में इनफाइनाइट रखोगे तो वो इनफाइनाइट होगी, क्योंकि इनफाइनाइट में कुछ भी जोड़ो तो वो इनफाइनाइट ही रहता है, या कुछ भी माइनस करो तब भी वो इनफाइनाइट रहेगा। अगर आप कह दो कि जो है लगभग मान के चलो आसमान से एक तारा गायब हो गया, तो क्या एक तारा को बता पाएंगे अब कितना गायब हो गया? वैसे ही इनफाइनाइट समुद्र है, समुद्र से एक बूंद गायब हो गई तो वो उसको आ, मानते हैं कि गायब नहीं हुई, वही है उसके इक्वली, ठीक है, या गायब हो भी गई तब भी उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। जैसे संसार में बहुत सारे लोग हैं, आपका एक अस्तित्व अगर आप कुछ अच्छे से मतलब बन जाते हैं, ठीक है, तो आपका भी यहाँ पे कोई रिस्पेक्ट होगा, और बाकी वरना फिर आप भी सभी लोगों की तरह हैं कि आपकी कोई वैल्यू नहीं है, तो आप हों या ना हो क्या फ़र्क पड़ता है, ऐसे ही, ठीक है, समझ सकते हैं, ठीक है। तो e tends to infinite, x tends to infinite, ये हो गया। अगला आप देखते हैं, यहाँ पे लिमिट हमने चेंज कर ली। अब यहाँ पे लिमिट चेंज करके ये कांस्टेंट जितना टर्म था, अब देखिए हमने यहाँ पे कांस्टेंट ही तो बनाया था, ये कांस्टेंट हो गया, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये निकाल लिया बाहर, ठीक। देखो ये कांस्टेंट टर्म बाहर निकाल लिया, तो हमारा अभी हमने यहाँ पे माना था क्या, इसकी जगह पे एक्स के टी, ये देखिए इसकी जगह एक्स के टी लिख दिया। अब इसकी पावर वन बाई टू थी, इसकी भी पावर वन बाई टू लिख दिया। अब यहाँ पे हमने क्या, यहाँ पे इसकी पावर क्या माना था, ये ये तो कांस्टेंट टर्म था निकल गया, ये माना था हमने x, ये देखिए यहाँ पे x माना था, तो e की पावर कितना आ गया, हमने देखिए यहाँ पे था E C minus E upon K T, ठीक, हमने क्या माना E minus E C upon K T, means यहाँ से अगर माइनस कॉमन ले ले तो ये ब्रैकेट में क्या आएगा, E minus E C upon K T, तो यहाँ पावर माइनस एक्स कर दिया, ठीक है, यही बस इसकी जगह हमने एक्स रख दिया, ये जो माना था, और माइनस ये लगा रहा, ठीक है। और ये डिफ्रेंसिएशन जो किया था डी ई की जगह minus K T D X, देखो ये डी टी यहाँ था इसके साथ में, वही के टी डी एक्स लिख दिया, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा, एक बार लगाएंगे तो बहुत जल्दी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अब four pi upon H cube ये रख दिया, ये तो ऐसे ही, ये भी ऐसे ही, ये आपका के टी कांस्टेंट था इसलिए बाहर निकाल लिया, एक्स के रिस्पेक्ट में तो आपको करना ही है डी एक्स, ठीक है। और ये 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 के टी देखिए, एक ये के टी की whole power one by two था, ठीक है, एक्स की पावर वन बाई टू यहाँ से बाहर निकाल दिया, एक और ये के टी था, ठीक। तो आपको पता है ये अभी आपको बताया था दो की पावर एक हो, दो की पावर दो हो तो दो की पावर तीन लिख देते हैं जोड़ करके। ऐसे ही के टी की पावर वन है, इधर वन बाई टू है तो one plus one by two कितना हो गया, थ्री बाई टू, ठीक है। तो वही पावर यहाँ पे थ्री बाई टू लिखा हुआ है, ये कंफ्यूज मत होइएगा, बिल्कुल बता दिया है, ठीक है। आपने ये पढ़ा होगा, कहाँ पढ़ा होगा, लैपलास इंटीग्रल पढ़ा था पिछली बार, वहीं पे ये फॉर्मूला था, के टी की होल पावर, ये तो लिख दिया इतना, ठीक। याद आया कुछ, प्रूफ किया था आपने, अगर सब्जेक्टिव तो था नहीं, हालांकि objective था, ठीक है। तो इतना तो याद अगर हो तो शायद याद आ जाएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यहाँ रूट पाई अपॉन टू, ठीक है, रूट पाई बाई टू इसकी वैल्यू होती है। आप चाहें डायरेक्ट याद कर लीजिए, एक दो चीज़ें याद रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको अगर नहीं आता है तो आप फिर लटके रह जाएंगे यहीं पे, ठीक है। तो बस कुछ करना ही नहीं था, इतना हो गया, ठीक। रूट पाई पॉइंट थ्री टू लिख दिया। अब आप देखिए ये एक पाई था, एक ये है, ये पाई पूरा था, इस पाई की पावर वन बाई रूट का मतलब वन बाई टू, तो एक प्लस एक बटे दो कितना होगा, पाई की power one plus one by two means pi की power three by two, three by two हो गया, हो गया कि नहीं। अब देखिए यहाँ ऑलरेडी थ्री बाई टू इतने पहले से पावर थी, जितने भी थ्री बाई टू वाले थे सबको एक साथ लिख लिया। देखो यहाँ पे टू टू लिख दिया, अभी आपको बताया कि पाई ये पाई और ये पाई मिलके पावर थ्री बाई टू हो गए, पाई लिख दिया, एम ई एम सी लिख दिया, ठीक है, के टी ये वाला लिख दिया, अपॉन, अपॉन कौन सा, एन क्यूब ये था, एक एन ये था, आ, नहीं हाँ ठीक, एन क्यूब था यहाँ पे, ठीक है। एन क्यूब की होल पावर अगर थ्री बाई टू आप लिखते हैं, ठीक है, सॉरी एन स्क्वायर की whole power three by two, N था एच था, एच ही तो था, हाँ एच था सॉरी, ठीक है। अगर एच की पावर आप थ्री यहाँ पे थ्री लानी है, ठीक है, अगर आप यहाँ पे इसकी पावर एच की टू की पावर थ्री बाई टू लिखेंगे तो आपको पता है जब ऐसे मल्टीप्लाई में पावर्स होती है तो मल्टीप्लाई होती थ्री बाई टू, ये टू टू कट जाएगा, थ्री आएगा, ठीक है। अगर आपको इसमें दिक्कत हो रही है तो आप इसको बाहर भी रख सकते हैं, इसको मत ले जाइए, ठीक है, सिर्फ इतने की भी पावर रख सकते हैं। बाकी मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया यहाँ पे जो भी पावर है, ठीक है। देखिए यहाँ एच क्यूब है, अगर एच की स्क्वायर की होल पावर थ्री बाई टू आप लिखेंगे तो ये टू ये टू कट जाएगा, एच क्यूब आ जाएगा। तो हमने इसलिए अंदर रख के एच एच टू पावर लिख के थ्री बाई टू कर दिया है, ठीक है। अगर समझ में आ रहा है तो आप समझ लीजिए ऐसे, ये बाकी ये ऐसे उतार लिया, ये हमारा हो गया आंसर आ गया हमारा चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों का सांद्रण, ठीक है। संयोजी बैंड में कोटरों का सांद्रण आपको कल बताएंगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सभी लोगों के साथ शेयर करिएगा। अगर मुझे लगता है कि आपका रिस्पॉन्स अच्छा है, ठीक है, तो हम आगे भी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे, वरना फिर एंड कर देंगे, ठीक है। क्योंकि physics बहुत कम ही लोग मतलब चाह रहे हैं और इंग्लिश मीडियम वालों को दरअसल में दिक्कत हो रही है, तो सॉरी, बट इंग्लिश में मेरे पास नोट्स अवेलेबल नहीं है, इस वजह से मैं इंग्लिश में नहीं पढ़ा सकती, ठीक है। और टाइम की प्रॉब्लम है जो खुद से बनाऊँ, ठीक है, तो नोट्स बनाने भर का टाइम है नहीं, तो इस वजह से आप लोगों को खुद से ही पढ़ना पड़ेगा। अगर आप बुक वगैरह चाहें तो ले सकते हैं, बाकी इजी नोट तो मार्केट में आते ही हैं, तो उनसे आप काम चला सकते हैं अगर आपको सिर्फ एग्ज़ाम टाइम पढ़ना है तो, ठीक है। बाकी आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर ज़रूर लाइक करिएगा और सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा, ताकि बाकी लोगों को भी इस चीज़ के बारे में पता चल पाए। जितने भी हिंदी मीडियम स्टूडेंट हैं या प्रूफ तो सभी समझ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हिंदी हो या इंग्लिश प्रूफ तो वही रहेगा, कोई इसमें चेंजेस नहीं होंगे, तो वो आप समझ सकते हैं अगर चाहें तो, ठीक है। बाकी ये पूरा भरा पड़ा है प्रूफ से ही, ठीक है। तो आप लोगों को चाहिए कि मैं तो यही कहूँगी कि आप रेगुलर बेस पे लगाते रहिए तो आपको तैयार होते रहेंगे, ठीक है। तो अपना जो है सजेशन ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़िएगा अगर कोई हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।